नमस्कार, मैं DR.RENU ARORA आज आपके सामने फिर से उपस्थित हूँ कुछ नए विचारों, नई चीज़ों को लेकर, कुछ नए नए टिप्स को लेकर। आशा है आपको मेरी पुरानी जो videos हैं वो पसंद आ रही होंगी, रोज़ के नए नए टिप्स आपको पसंद आ रहे होंगे। तो आज जिस विषय के बारे में मैंने चुना है वो विषय है सम्मान। सम्मान लेना और देना दोनों ही बड़ा मुश्किल कार्य है, क्योंकि इसके लिए हमें अपने अहम भाव को संतुष्ट करना पड़ता है। जब तक हम अपने अहम भाव को संतुष्ट नहीं करेंगे तो हम किसी को सम्मान तो दे ही नहीं सकते। और सम्मान जब लेना है तो वो हमें कब मिलेगा? जब हम किसी को सम्मान देंगे। ये तो वो चीज़ है, एक हाथ से लेंगे तो दूसरे हाथ से मिलेगा। अदरवाइज़ आप कितने बड़े हैं कितने छोटे हैं कोई आपको सम्मान नहीं देगा। अगर कोई आपको सम्मान दे रहा है तो वो हो सकता है आप किसी ऐसी पोस्ट पे हों, ऐसी जगह पर हों कि लोग आपको सम्मान देने के लिए मजबूर हैं। अदरवाइज़ जो आपकी आदत, जो आपका व्यवहार है वो उनको आदर नहीं करने देगा। तो मुँह पे तो उनको आपका आदर करना पड़ेगा, पीठ पीछे वो ज़रूर आपको गालियाँ निकालेंगे। तो हमें सम्मान कैसे पाना है और कैसे देना है, आज मैं इसी की चर्चा अपनी इस वीडियो में करूँगी। सम्मान पाने का सबसे अच्छा तरीका है कि दूसरों को सम्मान देना सीखिए, उनकी भावनाओं की कदर करना सीखिए। और ये सम्मान सिर्फ ज़बान से नहीं, आपकी आँखों से, आपके फेस एक्सप्रेशन से प्रकट होना चाहिए कि वाकई ही जब आप किसी से मिल रहे हैं तो आपको खुशी महसूस हो रही है, आप उन्हें मन से एक आदर दे रहे हैं। तो जब आप एक मन से आदर देंगे तो वो ऑटोमेटिक आँखों में भी आएगा और आपके फेस पे भी आएगा। तो और जब वो हमारे आदर देने पे वो हमें एक सम्मान और आदर का भाव देगा तो देखिए हमारे अंदर से एक अच्छी ऊर्जा का संचरण होगा, अच्छी ऊर्जा आएगी, अच्छी वाइब्रेशंस एक दूसरे को टच करेंगी। तो सम्मान देना और सीखना, हम क्या करते हैं, सिर्फ एक नमस्ते और धन्यवाद किया, किसी ने हमारा काम किया, अच्छा भैया धन्यवाद, किसी को हम मिले नमस्ते, वो नमस्ते के रूप में हमने पत्थर नहीं मारना, वो नमस्ते हमारे मन से निकलनी चाहिए। किसी ने हमारा कार्य किया, चाहे वो हमारे से हो सकता है योग्यता में छोटा हो, हो सकता है पोस्ट में छोटा हो, हो सकता है वो हमारे कोई ऐसे ही जान पहचान वाला हो जिसने कोई हमारा काम कर दिया हो, काम तो उसने हमारा किया ना, तो हमें जो धन्यवाद है वो दिल से कहना आना चाहिए। वो हम लोग नहीं कहते। आप आज मेरे कहने पे अपने आप को ऑब्जर्व करके देखना, आप कितनी बार लोगों को जो धन्यवाद है मन से कहते हैं। कई बार हमारी ईगो अड़ जाती है, ये मेरा तो ये तो मेरे से छोटा है, ये मेरे से धन में छोटा है, ये मेरे से पोस्ट में छोटा है, ये मेरे से योग्यता में छोटा है, इसने ये काम कर दिया, इसको धन्यवाद की क्या समझ है, इसको धन्यवाद देने की ज़रूरत क्या है। तो हमें धन्यवाद किसी को किसी के लिए नहीं कहना, हमें अपने मन की शांति के लिए, अपने मन में एक अच्छी तरंगें उठाने के लिए धन्यवाद देना है। तो आज के बाद याद रखिएगा कि जब भी आप किसी को सम्मान दे रहे हैं तो आप सम्मान अपने लिए दे रहे हैं, किसी और के लिए किसी को सम्मान नहीं दे रहे। इससे आपका पता लगता है, आपने अपने लिए अच्छा सोचना है, इसलिए आपने हर व्यक्ति को सम्मान लेना है। कई लोग कहते हैं कि अरे भैया इसको तो सम्मान देना ही पड़ेगा, क्यों, इसके पास तो सारी भौतिक सुख सुविधाएँ हैं और इसलिए इसको तो सम्मान देना ही पड़ेगा। भौतिक सुख सुविधाएँ किसी के पास होना किसी को सम्मान पाने का अधिकारी नहीं बनाती, ये मान के चलिए। अगर आपके पास आज सारी भौतिक सुख सुविधाएँ हैं और कोई आपके घर पे आए और आप गालियाँ निकालना शुरू कर दे तो कोई क्या आपको सम्मान देगा? आप किसी को कितना ही देकर खुश कर लीजिए, पर अगर आपने जो उसको सामान दिया या उसको कोई वस्तुएँ दी और उस वो वस्तुएँ देते हुए आपने उसको गालियाँ निकालनी शुरू कर दी, तो क्या आप उस सम्मान पाने के हकदार रह जाएँगे? आपको उसकी आँखों में वो सम्मान नहीं नज़र आएगा। आपकी आँखों में वो सिर्फ एक डर या उसने कुछ आपसे लिया तो वो उस चीज़ के लिए उसने आपका सम्मान या आदर करना शुरू किया। हर मनुष्य को यही प्रयास करना चाहिए कि वो अपने कर्म और समाज से समाज में आदर्श स्थापित करे और दूसरे व्यक्ति आपसे ये देख कर सीखें कि आप किस तरह से सम्मान की भावना लेके, वो छोटा हो या बड़ा हो, वो अमीर हो या गरीब हो, सबको कैसे ट्रीट करते हैं, कैसे उनको संतुलित भाव से सम्मान देते हैं। और जब आप सम्मान देना समाज में शुरू करेंगे तो आप यकीन मानिए आपका सम्मान दिन प्रतिदिन समाज में बढ़ता चला जाएगा, आपका ओहदा बढ़ता चला जाएगा और आप नित्य प्रति अच्छे लोगों से मिलेंगे और लोगों में आपकी जो है एक अच्छी वाइब्रेशंस फैलती चली जाएंगी। क्योंकि जो चरित्र है, जो आपका आचरण है, जो लोगों के प्रति आपकी बोलबानी है, वो एक मानव का एक श्रृंगार होता है। इसलिए हमें सभी को एक सम्मानपूर्वक व्यवहार करना चाहिए। जब भी किसी के बारे में कुछ बोले तो वो सकारात्मक ही बोलें, पीठ पीछे बुराई ना करें। मनुष्य को अपने मन से घृणा त्याग देनी चाहिए। आप किसी से बात नहीं करना चाहते मत करिए, पर अगर नहीं बात करनी कोई बात नहीं, उससे मत करिए, पर अगर आप उससे मिलते हैं तो सम्मान देकर ही मिलिए, या तो ना मिलिए। इसका एक ऑल्टरनेटिव भी है, या उससे तो बिल्कुल बात मत करिए, पर किसी से निंदनीय शब्दों में बात ना करें। जब हम प्रेम करते हैं, किसी को सम्मान देते हैं, तो अपने चेहरे पे तो मुस्कान लाते ही लाते हैं, दूसरे के चेहरे पर भी हम मुस्कान लाते हैं। और अपने शौक़ में कभी भी ऐसी चीज़ें ना शामिल करिए जिससे कि वो सिर्फ़ और सिर्फ मटेरियलिस्टिक आइटम से ही जुड़ जाए और उसी को हम भोग विलास में मान लें और हमने मान लिया कि हमें धन खर्च करने पर ही खुशी मिलेगी, उसके पास धन है तो ही वो सम्मान का हकदार है, इसके पास धन नहीं है, ये हमें कोई बढ़िया बढ़िया गिफ्ट नहीं दे सकता, ये हमारे घर आता है तो कुछ ले के नहीं आता, तो हम इसका आदर क्यों करें। नहीं, हर एक की अपनी परिस्थिति है। किसी को लेने या देने का मन किसका नहीं करता, पर आप उस लेन देन के संबंधों की वजह से किसी को छोटा बड़ा मत समझिए, उसके आदर और सम्मान में मत कमी लाइए। अगर आप किसी के आदर और सम्मान में कमी ला रहे हैं तो उसका व्यक्तित्व सामने वाले का जिसका आप सम्मान नहीं कर रहे उसका नहीं गिर रहा। आदर और व्यक्तित्व आप किसी का जो व्यक्तित्व है वो आप अपना छोटा कर रहे हैं, सामने वाले का व्यक्तित्व आप छोटा नहीं कर रहे हैं। <coughs> जब सब कुछ धन के हिसाब से किया जाता है, इसके पास धन है इसको इतना करना चाहिए, इसके पास धन नहीं है इसको इतने का जाना चाहिए, तो वो अति होनी शुरू हो जाती है। तो जब हम अति में चले जाते हैं तो हम किसी को कुछ समझते ही नहीं हैं। और सावधान रहिए कि कुछ काम ऐसे हमें करने हैं जो हमें किसी के पास कुछ नहीं है तो भी हमें उसको सम्मान देना है और उससे हमें बड़ी ही संतुष्टि मिलेगी। हम कितने भी व्यस्त हों, कितने भी कैसे हों, तो सम्मान तो हमारे आँखों और शब्दों से निकलना है। इसके लिए आपके कोई पैसे नहीं लगने हैं, सिर्फ आपकी ज़ुबानी हिलनी है। तो वो कहते हैं ना, स्वाद और विवाद ज़िंदगी में दो ऐसे शब्द हैं जिनका हम त्याग कर दें तो हमारी ज़िंदगी हमेशा सुखी हो जाएगी। तो वो सुखी कैसे होगी कि जब हम हमारे लिए, हमारे मन में हर एक के लिए सम्मान की भावना रहेगी, हर एक को हम चाहेंगे कि उसकी ज़िंदगी में खुशियाँ बिखरें और कोई आया है तो मन में खुशी ही खुशी है। तो देखिए कैसे positivevibes आपके आसपास बिखरेंगी। और तो और आप कई बार हम क्या करते हैं, हम किसी मरीज़ को देखते हैं तो ओहो इसको तो इतनी तकलीफ़ है, घृणा करके छोड़ देते हैं। हमें घृणा का भाव अपने मन में नहीं लाना, वो घृणा के भाव को निकालना है। क्या कोई इंसान, आप सोच के देखिए, ये चाहता है कि उसकी ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी हो? तो हम जब वो कमी नहीं चाहते तो हम सम्मान किसी का कैसे कम कर सकते हैं? और हम किसी का सम्मान नहीं कम कर रहे, हम अपनी ज़िंदगी में अपने आदर भाव को कम कर रहे हैं, क्योंकि जब हम लेना ही नहीं, देना ही नहीं जानते तो हम लेंगे कैसे? सम्मान और प्रेम दो चीज़ें ऐसी हैं जिनको बराबर रूप में हमें लेना और देना है। अगर मिलेगा तभी तो, अगर आप देना सीखेंगे तभी तो मिलेगा, अगर देना ही नहीं सीखेंगे तो मिलेगा कैसे? अगर ज़बान से और आँखों से हमेशा कड़वाहट या नफ़रत ही झलकती रहेगी तो लोग आपको कहाँ से सम्मान देंगे? अगर सम्मान पाना है तो ज़िंदगी में बड़े अच्छे कार्य करिए, अच्छे लोगों के साथ जुड़िए, किसी को छोटा बड़ा मत समझिए, सिर्फ और सिर्फ धन को महत्व मत दीजिए, भौतिक वस्तुओं के पीछे मत भागिए। देखिए, ज़िंदगी में मैं ये नहीं कहती कि चीज़ें या भौतिक वस्तुएँ ज़रूरी नहीं हैं, ज़रूरी हैं, पर एक हद तक। वो हद कहाँ तक है वो आपने डिसाइड करनी है। सेटिस्फेक्शन लेवल आपने अपनी ज़िंदगी में लेके आना है। कोई आपको आके नहीं बताएगा कि आपने अपनी सेटिस्फेक्शन लेवल कहाँ पर है। और किसी को सम्मान लेना या देना वो इन सब चीज़ों से नहीं जुड़ा, वो आपके मन की आंतरिक ऊर्जा है, आपके मन की शांति है। आप जितने मन से स्वच्छ और साफ होंगे उतना ही आप दूसरों को आदर देना सीखेंगे। तो आप देख लीजिए आपका मन कितना साफ, कितना स्वच्छ है, कितने निष्कपट हैं, कितने छल में नहीं रहते हैं। तो उन सब चीज़ों से आपका पता लगेगा कि आप कितना दूसरों को आदर देना जानते हैं और कितना दूसरों से आदर लेना जानते हैं। आदर कभी कोई किसी का फोर्सफुली नहीं करता। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम दूंगी। और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया, मेरी videos आपको पसंद आ रही हैं, तो इसे सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और रिटर्न फॉर्मेट में पढ़ने के लिए DR.RENU ARORA dot in के नाम से मेरा एक ब्लॉग है, वहाँ पर जाके आप रिटर्न फॉर्मेट में बहुत अच्छे अच्छे टिप्स जो हैं वो पढ़ सकते हैं। धन्यवाद।